अस्सलाम dear students of class eighth. Last time हमने कोल एंड पेट्रोलियम <clears throat> पढ़ा था और उसके क्वेश्चंस भी मैंने व्हाट्सएप ग्रुप में शेयर किए थे। आज हम Chapter three Conservation of Plants and Animals जो यू टू में है और uh, इसको हम डिस्कस करने जा रहे हैं।
तो let us start conservation of plants and animals. Dear students, आपने प्लांट्स और एनिमल्स के बारे में पहले भी पढ़ा होगा और इस चैप्टर में हम जानना चाहेंगे कि प्लांट्स की मुख्तलिफ़ स्पीशीज़ या एनिमल्स की मुख्तलिफ़ स्पीशीज़ के बारे में और इनमें से कुछ स्पीशीज़ जो दुनिया के ऊपर on the planet of earth exist हुआ करती थी आज नहीं है और उनको क्या कहते हैं उन स्पीशीज़ को जो एक्सटिंक्ट हुई हैं। और ये स्पीशीज़ का मतलब होता है नस्ल, जिन प्लांट्स और पौधों की नस्लें ख़त्म हुई और दुनिया पे नहीं है, उसके बारे में हम पढ़ने जा रहे हैं। इसके अलावा हम पढ़ेंगे कि आ, जो species of animals and plants जो हैं जिनको ख़त्म होने का डर है उनको क्या बोलते हैं। इसके अलावा हम पढ़ेंगे उनको तहफ़्फ़ुज़ हम कैसे दे सकते हैं, हम प्लांट्स और एनिमल्स को कंजर्व कैसे कर सकते हैं। यही सब हमें इस चैप्टर में पढ़ना है। सबसे पहले introduction. Every living organism on earth is member of a dynamic community. That dynamic community is ecosystem. सबसे पहले इंट्रोडक्शन में हम जो टर्म डिस्कस करने जा रहे हैं वो है इकोसिस्टम। इकोसिस्टम जो होता है, इकोसिस्टम में biotic and abiotic components of environment आते हैं। जो बायोटिक कंपोनेंट में आते हैं उसमें तमाम लिविंग ऑर्गेनिजम्स आते हैं। एबायोटिक कंपोनेंट्स में वाटर, सॉइल, लैंड और एयर आता है। तो यानी इकोसिस्टम में बायोटिक लिविंग भी आते हैं और नॉन लिविंग भी आते हैं। तो यहाँ पे जो तस्वीर स्क्रीन पे दिखाई गई है इसमें कुछ एनिमल्स आपको नज़र आते हैं, जैसे डियर साइड में नज़र आती है और फ्रेश वाटर लेक आपको नज़र आता है और उस लेक में एक्वेटिक एनिमल्स आपको नज़र आते हैं और साइड में नेचुरल वेजिटेशन है। तो ये एक इकोसिस्टम कहलाता है। और इकोसिस्टम सिस्टम को हम इस तरह डिफाइन करते हैं, it's a complete unit that consist of living creatures and non living matters. जो इकोसिस्टम होता है इसमें लिविंग क्रिएचर्स भी आते हैं और नॉन लिविंग मैटर्स भी आते हैं। जैसे मैंने आपको पहले भी बताया कि यहाँ पे जो है एक फ्रेश वाटर लेक है और साइड में आप बहुत सारे जो लैंड एनिमल्स हैं उनको देख सकते हैं और इक्वेटिक एनिमल्स भी नज़र आते हैं। इसके अलावा वेजिटेशन प्लांट्स भी नज़र आते हैं। तो ये एक इकोसिस्टम कहलाता है।
डियर स्टूडेंट्स, किसी भी एनवायरनमेंट में On the surface of earth हम एबायोटिक कंपोनेंट्स भी देख सकते हैं, लैंड, वाटर, एयर एट्सेट्रा, और बायोटिक कंपोनेंट्स भी देख सकते हैं, animals, plants, insects, micro organisms etcetera. और इनके आपस में इंटरेक्शन होती है और उसके बाद इनका जो इंटरेक्शन होता है वो एबायोटिक कंपोनेंट्स के साथ, यानी biotic components and abiotic components के दरमियान एक इंटरेक्शन होता है और ये डिपेंड करते हैं थोड़ा बहुत एक दूसरे के ऊपर और एक यूनिट बनाते हैं, उस यूनिट को इकोसिस्टम कहते हैं।
डियर स्टूडेंट्स, आपको पता होगा कि हमारे सोलर सिस्टम में जितने भी प्लैनेट्स हैं उन प्लैनेट्स में से ज़मीन जो हमारी है वो तीसरे नंबर पे आती है अगर हम डिस्टेंस की बात करते हैं फ्रॉम the सन, और हमारी ज़मीन ही है यानी अर्थ ही है जहाँ पे लाइफ पॉसिबल है। और Earth is the only planet where life exists. तो ज़मीन पे ही लाइफ एग्जिस्ट करती है। Plants, animals, human beings, insects वगैरह जो हैं ये ज़मीन पे ही पाए जाते हैं और इनकी डाइवर्स फॉर्म्स पाई जाती हैं, बहुत सारी किस्में पाई जाती हैं।
There are numerous kinds of plants and animals that exist on earth, or we can say that on earth diverse forms of life exist. ज़मीन के ऊपर हम एनिमल्स भी देखते हैं, हम प्लांट्स भी देखते हैं। अब एनिमल्स की बहुत सारी डाइवर्स फॉर्म्स हैं। डाइवर्स फॉर्म्स का मतलब होता है डिफरेंट टाइप्स ऑफ स्पीशीज़ जो हैं, नस्लें हैं एनिमल्स की। ठीक इसी तरह प्लांट्स की भी डाइवर्स फॉर्म्स हैं, प्लांट्स की भी डिफरेंट टाइप्स ऑफ स्पीशीज़ हैं, डिफरेंट टाइप्स ऑफ नस्लें हैं जो on the surface of earth exist करती हैं। इसके अलावा हम माइक्रो ऑर्गेनिजम्स जो हैं या इंसेक्ट्स हम देख सकते हैं, और माइक्रो ऑर्गेनिजम्स जो हैं जरासीम भी, उनकी भी बहुत सारी किस्में हैं, स्पीशीज़ हैं, वो भी on the surface of earth पाई जाती हैं। डियर स्टूडेंट्स, जब हम जंगल जाते हैं तो जंगल में हम क्या देखते हैं, मुख्तलिफ़ किस्म के प्लांट्स और एनिमल्स पाए जाते हैं या बर्ड्स पाई जाती हैं या इंसेक्ट्स भी हम देखते हैं अलग अलग किस्म के जो हमने कभी नहीं देखे हैं पहले। तो इसको बोलते हैं बायोडाइवर्सिटी। बायोडाइवर्सिटी का मतलब होता है, अगर हम इसको डिफाइन करेंगे तो it's a term used for number of different forms of plants and animals found on earth.
बायोडाइवर्सिटी है, इसमें बहुत सारे प्लांट्स, बहुत सारे किस्म के प्लांट्स और एनिमल्स आते हैं। और अगर हम डाइवर्सिटी की एग्जांपल देना चाहेंगे तो हम जंगल में भी देख सकते हैं। जंगल में बहुत सारे किस्म के प्लांट्स और एनिमल्स पाए जाते हैं और वहाँ पे हमें मैक्सिमम डाइवर्सिटी जो है जंगलों में एग्जिस्ट करती है। बहुत सारे एनिमल्स, बहुत सारे किस्म के एनिमल्स, बहुत सारी एनिमल्स की स्पीशीज़, बहुत सारे प्लांट्स की स्पीशीज़ जो है हम जंगल में देख सकते हैं। और इसी को बायोडाइवर्सिटी कहते हैं। बायो का मतलब होता है लाइफ, डाइवर्सिटी में diverse forms of life exist करते हैं जंगलों में। और जंगल जो है ये इट्स ए नेचुरल ट्रेजर हमारे लिए है, इसलिए इनको हमें तहफ़्फ़ुज़ देना है, इन जंगलात को हमें बचाना है। इनमें बहुत सारे प्लांट्स और एनिमल्स एग्जिस्ट करते हैं और इनको हमें कंजर्व करना है। लेकिन होता क्या है कि हमारे ह्यूमन बिहेवियर की वजह से जो है और बहुत सारी एक्टिविटीज़ जो हम करते हैं, इससे जो बायोडाइवर्सिटी को बहुत ख़तरा है, जो एनिमल्स और प्लांट्स की बायोडाइवर्सिटी है उसको बहुत ज़्यादा ख़तरा है। और इन ह्यूमन एक्टिविटीज़ में जो है एक एग्जांपल हम लेते हैं Deforestation की। Deforestation का मतलब होता है जंगल काटना, जंगलात का कटाव और कटिंग ऑफ फॉरेस्ट ट्रीज, इसको Deforestation कहते हैं। और Deforestation की वजह से जो डाइवर्स फॉर्म्स ऑफ एनिमल्स और प्लांट्स की जंगलों में एग्जिस्ट करते हैं, जो बायोडाइवर्सिटी बनाते हैं, और कटाव की वजह से बहुत सारे जो एनिमल्स प्लांट्स के बारे में हम आगे भी पढ़ेंगे, उनका जो हैबिटेट होता है वो डिस्ट्रॉय होता है और इस वजह से जो बायोडाइवर्सिटी है उसके लिए एक ख़तरा, एक थ्रेट पैदा होता है due to human behaviour and activities. अब हम Deforestation को डिफाइन करते हैं। Deforestation होता क्या है? It is defined as removal of falling of और falling of trees for lodging, agricultural और ग्रेजिंग ऑपरेशंस। तो Deforestation का मतलब होता है, अगर हम आ, जो है इस टर्म की तरफ देखेंगे तो डे एंड फॉरेस्टेशन, डी का मतलब होता है रिमूवल, फॉरेस्टेशन का मतलब फॉरेस्ट, यानी फॉरेस्ट्स को रिमूव करना, फॉरेस्ट्स को हटाना, जंगलात को हटाना। तो आ, ये आ, जो है किस लिए का किया जाता है? फॉर लॉजिंग, एग्रीकल्चरल और ग्रेजिंग ऑपरेशंस के लिए Deforestation होता है। और ये हो गई causes ऑफ Deforestation, जिसको हम आगे डिटेल में जो है डिस्कस करने की कोशिश करेंगे, समझने की कोशिश करेंगे कि क्यों Deforestation होती है। Deforestation के लिए इंसान भी ज़िम्मेदार है और कुछ नेचुरल <clears throat> फिनोमेना की वजह से होता है Deforestation, जैसे फॉरेस्ट फायर होता है, जंगल में आग लग जाती है और बहुत सारे जो है पेड़ पौधे जल जाते हैं। और इसके अलावा जो इंसान की जो है एक्टिविटीज़ की वजह से पेड़ पौधे ख़त्म होते हैं दिन ब दिन, और इसको Deforestation कहते हैं। Causes of Deforestation, इसमें रैपिड अर्बन डेवलपमेंट एक काज है कि लोग जो हैं, जो रूरल एरियाज़ के हैं, वो अर्बन एरियाज़ में रहने के लिए जाते हैं और वहाँ पे अर्बन एरियाज़ में हम देखते हैं डेवलपमेंट, जो बहुत सारी इंडस्ट्रीज़ बनती हैं, फैक्ट्रीज़ बनती हैं और वहाँ पे जो कंस्ट्रक्शन का काम किया जाता है, इसके लिए जो है जंगलों को काट दिया जाता है, वहाँ से फिर टिम्बर सप्लाई की जाती है और इस ये एक काज है Deforestation का। दूसरा है clearance of agriculture to grow more food. और इसके अलावा जो है जंगलों को काट दिया जाता है, वहाँ पे एक प्लॉट ऑफ लैंड तैयार किया जाता है जिसमें फसल उगाई जाती है और जो है ये दूसरी काज है जो Deforestation की काज की हम बात करते हैं कि <clears throat> forest area को क्लियर किया जाता है फॉर कल्टीवेशन पर्पस। और इसके बाद number three cause fuel requirement for cooking. इसके अलावा जंगलों को काट दिया जाता है टू गेट फायरवुड, और फायरवुड जो है जलाने की लकड़ी जो है वो जंगलों से हासिल की जाती है। इस को हासिल करने के लिए Deforestation होती है, बहुत सारे पेड़ पौधे काटे जाते हैं। इसके अलावा timber exploitation for construction purpose. Timber जो है यानी इमारती लकड़ी जो है उसको हासिल करने के लिए जंगलों को काट दिया जाता है। Number five, using land for setting of industries. इसके अलावा इंडस्ट्रीज़ को बनाने के लिए ज़मीन जो लैंड का प्लाट है वो तैयार करने के लिए एक एरिया, फॉरेस्ट एरिया को सेलेक्ट किया जाता है। वहाँ बहुत सारे पेड़ पौधों को काट दिया जाता है और वहाँ इंडस्ट्री जो है बनाई जाती है, सेट की जाती है। और भी बहुत सारे causes हैं जो आप खुद लिख सकते हैं।
जो वजह बनती है जंगलों को काटने के लिए, और वो आप इस लिस्ट में ऐड कर सकते हैं causes ऑफ Deforestation की लिस्ट में। और इसके अलावा आप बुक पे भी देख सकते हैं, वहाँ पे भी कुछ काज दिए हैं causes ऑफ Deforestation. अब हम consequences ऑफ Deforestation जो है वो डिस्कस करने जा रहे हैं। तो जब जंगल काट दिए जाते हैं, काटने के बाद इसके consequences क्या होते हैं, लास्ट पे इसके असरात क्या होते हैं। तो सबसे पहले रिड्यूस्ड रेनफॉल। हमें पता है जितने ज़्यादा पेड़ पौधे होंगे उतना ज़्यादा हम एक्सपेक्ट करते हैं जो सीजनल रेनफॉल है वो ज़्यादा हम एक्सपेक्ट करते हैं। लेकिन जब जंगलों को काट दिया जाता है तो हमें पता है कि जंगलों में बहुत सारे पेड़ पौधे होते हैं और जो पेड़ पौधे होते हैं वो ट्रांसफायर करते हैं water vapours into the atmosphere, जिस प्रोसेस को ट्रांसफरेशन कहते हैं। और जब एटमॉस्फेयर में वाटर वेपर चले जाते हैं वो काज बनते हैं for the formation of clouds. आगे एटमॉस्फेयर में वो क्लाउड्स बनाते हैं। और जब जंगलों को काट दिया जाता है तो बहुत सारे कम पेड़ पौधे रह जाते हैं और उनसे जो वाटर वेपर ट्रांसफायर होती है वो बहुत कम होती है। As a result of it इसका जो consequence होता है वो होता है reduced rainfall. Number second, imbalance of atmospheric gases. दूसरा जो कॉन्सिक्वेंस है इसका, imbalance of atmospheric gases. Second consequence की बात हम करते हैं तो आ, जो दूसरा पॉइंट इसमें आता है इम्बैलेंस ऑफ एटमॉस्फेरिक गैसेस। आपको पता है कि जो पेड़ पौधे होते हैं वो एटमॉस्फेयर में ऑक्सीजन रिलीज़ करते हैं जिसको हम रेस्पिरेशन के दौरान इनहेल करते हैं। और हम ह्यूमन बींग्स और एनिमल्स, तमाम एनिमल्स जो हैं वो एटमॉस्फेयर में carbon di carbon dioxide gas release करते हैं और उस कार्बन डाइऑक्साइड गैस को वहाँ से प्लांट्स इनहेल करते हैं। और कार्बन डाइऑक्साइड गैस को इनहेल करने से जो हमारा एटमॉस्फेयर है वो साफ़ रहता है। तो इसलिए इम्बैलेंस जो है इससे होती है अगर Deforestation होती है तो। Number loss of natural habitat, third point है इसमें जो consequence ऑफ Deforestation है। जो वाइल्ड एनिमल्स हैं उनका जो हैबिटेट है वो डिस्ट्रॉय हो जाता है ड्यू टू Deforestation. और as a result of it जो जंगली जानवर हैं वो देहात का रुख करते हैं, जो रूरल एरियाज़ हैं, गाँव हैं, वहाँ नीचे आ जाते हैं और इंसानों की बस्ती में दाखिल हो जाते हैं। वहाँ पे इंसान जो है उनको या तो किल करते हैं या इंसानों के ऊपर वो हमला करते हैं। तो नंबर फोर पॉइंट जो consequence ऑफ Deforestation में आता है वो है चेंज इन क्लाइमेट।
जो आबो हवा है वो बिल्कुल चेंज होता जा रहा है ड्यू टू Deforestation और पोल्यूशन लेवल बढ़ जाती है दिन ब दिन। और इससे जो है आपको पता ही है, जब पोल्यूशन लेवल बढ़ जाती है तो इंसान के अंदर, इंसानों में बहुत सारी बीमारियाँ, जो फेफड़े की बीमारी जैसे लंग की बीमारी लगने के जो है ख़तरात बढ़ जाते हैं। Decrease in water level. Number four जो पॉइंट्स में आता है, जो वाटर लेवल है वो डिक्रीज़ होती जा रही है। और पहले जब हम कुआँ खोदते थे तो अंडरग्राउंड में जो सरफेस के नीचे जब हम चले जाते थे तो वहाँ पे जल्दी जो है वाटर निकलता था। लेकिन आज हम बहुत फीट नीचे जाते हैं फिर भी जो है वाटर नहीं आता है। इसकी वजह ये है कि Deforestation की वजह से जो लैंड है, जो मिट्टी है, इसमें जो वाटर लेवल है वो डिक्रीज़ होती जा रही है। वो वाटर की जो लेवल है वो नीचे चली जाती है और as a result of it हम बहुत डीप जब कुआँ खोदते हैं तब जाके हमें जो है किसी जगह वाटर आता है। लेकिन पहले ऐसा नहीं होता था। पहले जो वाटर लेवल थी वो ज़्यादा डिक्रीज़ नहीं होती थी, तो और पहले ही कुछ फीट खोदने के बाद पानी आ जाता था। तो ये हो गए consequences of Deforestation. अब हमें पता चला फॉरेस्ट्स हमारे लिए कितने इम्पोर्टेंट हैं, कितने ज़रूरी हैं। तो ये प्ले करते हैं इम्पोर्टेंट रोल और इसलिए हमारा फ़र्ज़ बनता है कि हम इनको कंजर्व करें। तो इसी को बोलते हैं Conservation_Of_Forests। तो अगर हम फॉरेस्ट्स को कंजर्व नहीं करते हैं, हम कंटिन्यूअसली Deforestation पे जाते हैं और as a result of it कि हमें आगे फ्यूचर में बहुत मुश्किलात का सामना करना पड़ेगा। इसलिए हमारे लिए ज़रूरी है कि हम फॉरेस्ट्स को कंजर्व करें। जो फॉरेस्ट्स हैं ये एक इक्विलिब्रियम मेंटेन करते हैं, इकोलॉजिकल इक्विलिब्रियम या इकोलॉजिकल बैलेंस इनसे मेंटेन रहती है एनवायरनमेंट में। इसलिए हमारे लिए ज़रूरी है कि हम फॉरेस्ट्स को कंजर्व करें। इसके लिए हमें कुछ ज़रूरी स्टेप्स उठाते हैं फॉर कंजर्विंग फॉरेस्ट्स। नंबर वन है रिफॉरेस्टेशन। रिफॉरेस्टेशन में क्या आता है कि कोई एरिया है, कोई बैरन एरिया है जहाँ पे फॉरेस्ट्स पहले हुआ करते थे, जो नेचुरल वेजिटेशन हुआ करती थी, अब नहीं है। वहाँ पे बहुत सारे पेड़ पौधे काट दिए गए हैं और वहाँ पे हम जब न्यू प्लांट्स प्लांट करते हैं, नए पौधे लगाते हैं, तो कुछ सालों के बाद वो आठ दस या बारह साल लगते हैं उनको एक फॉरेस्ट बनने में। और इसलिए हम देखते हैं कि गवर्नमेंट की तरफ से भी कुछ इनिशिएटिव्स लिए जाते हैं, जैसे जो आप देखते हैं कि नर्सरी बनाई जाती है किसी जगह, एक एरिया को जो है फेंसिंग की जाती है एरिया की, और वहाँ पे छोटे छोटे प्लांट्स लगाए जाते हैं। और उनका मकसद यही होता है कि जो फॉरेस्ट्स हैं वो फिर से ग्रो हों, जो फॉरेस्ट प्लांट्स हैं फिर से उग जाएं। और हम देखते हैं कि जो प्रोटेक्टेड एरियाज़ हैं वहाँ पे फॉरेस्ट्स फिर से बनते हैं, उगते हैं। या अगर कोई फॉरेस्ट एरिया है जहाँ पे हमें लगता है कि छोटे छोटे प्लांट्स उगना शुरू हुए हैं, उनको हम अन उस एरिया को हम अनडिस्टर्बड जो है रखें, यानी कि वहाँ पे जो लोगों की एंट्री है उसको कम रखें, तो वहाँ पे भी जो रिफॉरेस्टेशन हो सकती है, फिर से जो वाइल्ड प्लांट्स हैं वो उगना स्टार्ट होते हैं। उसके बाद है प्रिवेंटिंग फॉरेस्ट फायर्स। जो दूसरा जो रिफॉरेस्टेशन के लिए ज़रूरी है वो फॉरेस्ट फायर्स, जो फॉरेस्ट कंजर्वेशन के लिए फॉरेस्ट फायर्स जो हैं उनको प्रिवेंट करना है। हम देखते हैं अचानक कभी जंगल में आग लग जाती है, आग लगने की वजह से बहुत सारे पेड़ पौधे जल जाते हैं और वहाँ पे जो है बहुत ईयर्स तक, बहुत सालों तक जो है फिर नए प्लांट्स नहीं उगते हैं और वो एरिया ऑफ फॉरेस्ट लैंड जो है वो बैरन रह जाता है। तो वहाँ पे भी अगर हम कोशिश करेंगे कि नए प्लांट्स लगाने की तो वो फिर से उग सकते हैं और जल्द ही वहाँ पे फॉरेस्ट बन जाता है। और तीसरा तरीका जो है Conservation_Of_Forests के लिए जो बताया गया है, ग्रेजिंग ऑफ एनिमल्स। जो ग्रेजिंग होती है, एनिमल्स जब जंगल जाते हैं तो वो जो नेचुरल वेजिटेशन में बहुत सारे स्मॉल प्लांट्स आते हैं, हर्ब्स आती हैं, मेडिसिनल प्लांट्स आते हैं और उनको खाते हैं। जो गाय, बैल, भेड़, बकरियां वगैरह होती हैं, जो हमारे डोमेस्टिक एनिमल्स होते हैं वो उनको खाते हैं और इससे जो है जो फॉरेस्ट्स हैं वो <clears throat> destroy होते जा रहे हैं और इनको कंजर्व करने के लिए हमारे लिए ज़रूरी है कि वहाँ पे हम जो ग्रेजिंग है उसको कंट्रोल करें। अब हम नेक्स्ट पॉइंट डिस्कस करने जा रहे हैं, वो है वाइल्ड लाइफ। वाइल्ड लाइफ क्या होती है? तो ऊपर स्क्रीन पे आप डेफिनेशन दे सक, देख सकते हैं। It represents all the non domesticated animals living in their natural habitats. इसमें नॉन डोमेस्टिकेटेड एनिमल्स आते हैं, यानी वाइल्ड एनिमल्स आते हैं, जानवर आते हैं जैसे टाइगर, लेपर्ड, बियर, और इसमें वाइल्ड बर्ड्स भी आते हैं जो अपने तरीके से रहते हैं और नेचुरल हैबिटेट में रहते हैं। ये वाइल्ड लाइफ कहलाती है।
लेकिन ये जो वाइल्ड लाइफ है इसको थ्रेट है। किसका थ्रेट है? इंसान का थ्रेट है। हम जानते हैं कि इंसानों की पॉपुलेशन जो है, आबादी दिन ब दिन बढ़ती जा रही है और इंसान चाहता है कि बहुत सारा जो लैंड है उस को बहुत सारे कामों के लिए इस्तेमाल किया जाए, जैसे कल्टीवेशन के लिए या कंस्ट्रक्शन के लिए। तो इस लैंड में जो है बहुत सारे जानवर रहते हैं और बहुत सारे जो जानवर हैं उनका अपना हैबिटेट होता है और इस हैबिटेट को जो है इंसान अपनी यूज़ के लिए डिस्ट्रॉय करता है और as a result of it जो इंसान है वो जानवरों के लिए थ्रेट बन जाता है। न सिर्फ जंगल काटने से इनका हैबिटेट डिस्ट्रॉय होता है, बल्कि जो लैंड होता है, जब हम लैंड पे कोई एक्टिविटी करते हैं और उससे भी बहुत सारे जो छोटे जानवर होते हैं, जैसे स्क्वेरल होता है, रैट होता है, स्नैक है, लिजार्ड है या जो मेंढक होती है <clears throat> तो फ्रॉग होती है, इनका हैबिटेट ज़मीन में होता है। जब हम ज़मीन में कोई एक्टिविटी करते हैं कंस्ट्रक्शन पर्पज़ के लिए या कल्टीवेशन के लिए, तो इससे भी जो इनका हैबिटेट है, जो जानवरों का हैबिटेट है, वाइल्ड एनिमल्स का हैबिटेट है, वो डिस्ट्रॉय होता जा रहा है। हैबिटेट जो होता है
वो होती है रहने की जगह, जो जानवरों के रहने की जगह है उसको हैबिटेट कहते हैं, जहाँ पे जानवर रहते हैं और बड़े हो जाते हैं, उनकी डेवलपमेंट होती है, वो उनका हैबिटेट कहलाता है। और ज़मीन के अंदर बहुत सारे जानवरों का हैबिटेट होता है और इंसानों की एक्टिविटीज़ की वजह से उनका ये हैबिटेट है, जो रहने की जगह है, वो डिस्ट्रॉय होती है और वो इधर उधर फिर भटक जाते हैं और कभी कभार वो मारे जाते हैं। इसके अलावा इंसान जो है वाइल्ड लाइफ में जो बहुत सारे जानवर आते हैं उनका शिकार करता है, हंटिंग करता है या पोचिंग करता है, तो इससे भी बहुत सारे जो वाइल्ड एनिमल्स हैं वो ख़त्म होते जा रहे हैं, उनकी स्पीशीज़। और इंसान जो है अपने मकसद के लिए या तो आ, मीट हासिल करने के लिए या जो इनके जो बॉडी पार्ट्स हैं उनको बेचने के लिए जानवरों का शिकार करता है और इस तरह से जानवर जो हैं वो इंसान का निशाना बनते हैं और आ, वो आ, जो है <clears throat> मारे जाते हैं। कुदरती तौर पे अगर हम देखेंगे कभी फ्लड्स आते हैं, जैसे वहाँ पे सैलाब दिया है, तो बहुत सारे जानवर जो होते हैं, जो रोडेंट्स वगैरह होते हैं, जो मिट्टी में रहते हैं, जब फ्लड्स आते हैं तो वो फ्लड्स की वजह से, नेचुरल फिनोमेना की वजह से मारे जाते हैं या अर्थक्वेक्स की वजह से कभी कभार इनके जो होम्स होते हैं वो डिस्ट्रॉय होते हैं, जैसे दूसरी फिगर में यहाँ पे दाएं साइड से दिखाया जाता है। इसके अलावा वॉल्केनोज, जो आग जैसे आपको नज़र आती है स्क्रीन पे, वॉल्केनो है, वॉल्केनो इरप्शन की वजह से इनके हैबिटेट्स डिस्ट्रॉय होते हैं वाइल्ड एनिमल्स के, और एज ए रिजल्ट ऑफ ये जो वाइल्ड लाइफ है वो आ, जो नेचुरल फिनोमेना है वो वाइल्ड लाइफ के लिए भी कभी कभार ख़तरा बन जाता है।
अब हमें इन जो वाइल्ड लाइफ है, जो जंगली जानवर हैं, इनके लिए इनको तहफ़्फ़ुज़ देना हमारा फ़र्ज़ है और इसी को बोलते हैं conservation of wildlife. It refers to preservation, protection and restoration of wildlife and their environment. इसमें क्या आता है? इसमें आता है प्रिजर्व, इनको प्रिजर्व करना है हमें और uh, इनको जो है प्रोटेक्ट करना है और इनको रेस्टोर करना है। तो प्रोटेक्शन कैसे हम देते हैं इनको? जैसे ये नेचुरल हैबिटेट अपने हैबिटेट में रहते हैं, हमें कोशिश करनी है कि इनके हैबिटेट के साथ इनके जो रहने की जगह होती है उसके साथ नहीं छेड़ना है। इसके अलावा <clears throat> कभी कभार अगर ये गाँव में भी आते हैं तो इनके पीछे हमें नहीं दौड़ना है, इनको मारने की कोशिश नहीं करनी है। जैसे कभी कभार हम क्या काम करते हैं, कभी लेजार्ड जो है वो हमें दिखाई देता है तो हम पत्थर उठाते हैं और उसको मारते हैं, तो इससे जो है जो इकोलॉजिकल बैलेंस है वो मेंटेन नहीं रहती है, इकोलॉजिकल इम्बैलेंस हो जाती है। और जो <clears throat> हमारा हमारा इकोसिस्टम है इसमें एबायोटिक और बायोटिक कंपोनेंट्स जैसे मैंने आपको बताया दोनों ज़रूरी हैं। और बायोडाइवर्सिटी जो है ये तभी मुमकिन है जब हम तमाम जानवरों का को तहफ़्फ़ुज़ दें और इनका ख्याल रखें। तो अब बायोडाइवर्सिटी में डाइवर्स फॉर्म्स ऑफ जो है एनिमल्स और प्लांट्स की आती हैं और जो है इनका आपस में इंटरेक्शन रहता है। तो हम अगर एक स्पीशीज़ को टारगेट बनाते हैं तो इसको इससे इकोलॉजिकल इम्बैलेंस क्रिएट होती है। तो हमें चाहिए कि हमें जानवरों को हम जानवरों को तहफ़्फ़ुज़ दें। अब नेक्स्ट टाइम हम बाकी टर्म्स जो हैं जो इस चैप्टर में आते हैं वो डिस्कस करेंगे। और थैंक्स फॉर वॉचिंग। आज के लिए बस इतना ही। अल्लाह हाफिज़।